तो गाईज इस ब्लॉग में आप ब्लॉग के साथ साथ मोटिवेशनल वीडियो भी देखेंगे थोड़ा बहुत और इसमें इससे आप मोटिवेट होंगे और गाउं में क्या होता है गाउं से जुड़ी चीजें फिर सहर से जो भी है सब दिखाऊंगा अपने इस ब्लॉग म हाई गाईज गुड मॉर्निंग विल्कम तो माई न्यू ब्लॉग गाईज यह मेरा ब्लॉग वीडियो आसे स्टार्ट हो रहा है और जो मेरा चैलेंज वाला वीडियो आता था अब वो नहीं आएगा और आएगा लेकिन अभी नहीं आएगा कुछ दिनों के बाद आएगा क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है कि हर अच्छी चीजें लोगों को पसंद नहीं आती और अगर तुम कुछ अच्छा करते हो तो वो भी लोगों को पसंद नहीं आती लोग उसको गिराना चाहते हैं खतम करना चाहते हैं कुछ वज़य है बड़ी वज़य है जिससे मैं वो वीडियो अभी नहीं बना रहा हूँ और प्राब्लम है और अभी मैं इस वीडियो में उसका खुलासा भी नहीं कर सकता हूँ थोड़े टाइम के बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्यूं आखिर मैंने वो वीडियो बंद किया जिसमें चैलेंज होता था और गाइज यकीन मानिये मुझे उस वीडियो को बनाने में जो खुशी मिलती थी वो कभी नहीं मिल सकती मुझे बहुत खुशी मिलती थी उस वीडियो को बनाने में जब बच्चे पढ़ाई करते थे इनाम के लालच में पढ़ाई करते थे याद करते थे पढ़ते थे मोबा कर जाते थे बच्चे उनके माबाब भी बहुत खुश होते थे और उनको कहते थे कि आप दिल से पढ़ो और मेरा जो मकसद और मतलब यही था कि बच्चे पढ़ें और पढ़ने में ही उनका इंटरेस्ट हो लेकिन बूला मैंने कि हर अच्छी चीज सब को पसंद नहीं आती ह है इसलिए मैं उस वीडियो को बंद करना हूँ और फिलहाल मेरा ब्लॉग वीडियो स्टार्ट होगा और इस ब्लॉग वीडियो में भी बहुत मज़ा आने वाला है तो गाइस इस ब्लॉग में आप ब्लॉग के साथ साथ मोटिवेशनल वीडियो भी देखेंगे थोड़ा बहुत और इसमें इससे आप मोटिवेट होंगे और गाउं में क्या होता है गाउं से जुड़ी चीजें फिर सहर से जो भी है सब दिखाऊंगा अपने इस ब्लॉग में गाउं से जुड़ी चीजें आप लोगों को दिखाऊंगा कितना मजा आता है बहुत मजा आने वाला है देखिए यह गाओं का बगीचा है आम का और यहाँ पर आम शुरुवात हो चुकी है फलफूल लेने की बहुत ही मज़ा आ रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है हर तरफ हर याली चाही हुई है तो गाइज ज्यादा बाते ना करते हुए हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट ब्लॉग में आप लोग मेरा सपोर्ट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए हम अगले ब्लॉग में मिलेंगे